सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल Balaji Study Adda को और इस बेल आइकन पर क्लिक कीजिए for latest update.
Welcome to Balaji Study Adda.
नमस्कार दोस्तों, Balaji Study Adda में आपका स्वागत है। जैसे कि पिछले वीडियो में समावेशी शिक्षा के अंतर्गत हमने बात की थी विशिष्ट जो आवश्यकता वाले बच्चे हैं उनको हम किस आधार पर पहचान सकते हैं या उनमें ऐसे कौन से लक्षण होते हैं जिनके आधार पर हम उनकी पहचान कर सकते हैं। पिछला वीडियो आपने नहीं देखा है तो साइड में जो आई बटन है उस पर क्लिक करके आप वो देख सकते हैं। BTC DElEd 3rd sem की कंप्लीट प्लेलिस्ट समावेशी शिक्षा वाली आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी और शिक्षा के क्रम से नाम की प्लेलिस्ट भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन लिंक में मिल जाएगी। आज के वीडियो में हम बात करेंगे विशिष्ट आवश्यकता वाले जो बच्चे होते हैं वो किस किस प्रकार के होते हैं या उनको किस आधार पर जो है वो श्रेणीबद्ध किया जाता है। तो इसको बिंदुओं के आधार पर समझने से पहले थोड़ा सा हम एक सिंपल वे में समझते हैं। तो जैसा कि हम पिछले वीडियो में बात कर चुके हैं कि जो विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं वो अलग-अलग कैटेगरी वाइज होते हैं। किसी में किसी आधार पर विशिष्टता होती है तो किसी दूसरे बच्चे में किसी और आधार पर। तो अलग-अलग आधारों पर जो विशेषता उनमें पाई जाती है उसी के आधार पर जो है इनको जो है वो अलग-अलग प्रकारों में बांटा गया है। तो थोड़ा सा पॉइंट्स की बात करें तो सामान्य बच्चों से भिन्नता रखने वाले जो विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं वो आपस में भी जो है वो अनेक असमानताएं रखते हैं। कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जो सामान्य बच्चों से विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे होते हैं, जैसे कि दो बच्चे हैं वो दोनों ही आपस में अगर विशिष्ट कैटेगरी में आते हैं तो वो आपस में भी जो है वो अलग-अलग होंगे। मतलब कहने का मतलब है कि अगर एक बच्चा जो है वो प्रखर बुद्धि का है यानी कि तीव्र बुद्धि का है वो विशिष्ट बच्चा है, और इसी प्रकार एक मंद बुद्धि का बच्चा है वो भी एक विशिष्ट बच्चा है। तो प्रखर बुद्धि वाला और जो मंद बुद्धि वाला बच्चा है ये अगर आपस में भी इनका कंपैरिजन किया जाए, हालाँकि दोनों हैं विशिष्ट बच्चे की श्रेणी के अंतर्गत आते हैं, परंतु अगर आपस में भी कंपैरिजन किया जाए तो दोनों आपस में भी जो है वो अनेक असमानताएँ रखते हैं। आगे बात करें तो कुछ बच्चे सीखने की निर्योग्यताओं के कारण, कुछ बौद्धिक क्षमताओं के कारण तथा कुछ असामान्य शैक्षिक उपलब्धि के कारण विशिष्ट आवश्यकता वाले होते हैं। बहुत से छात्र होते हैं उनमें वो योग्यता नहीं होती कि आप उनको कोई चीज़ सिखाएँ तो वो समझ पाएँ, या उनमें वो बौद्धिक क्षमता नहीं होती है। अगर कोई बच्चा है जिसके बौद्धिक स्तर है कक्षा दो का पहाड़ा जो है वो सीख सकता है और आप उसको जो है वो तीन का पहाड़ा सिखा रहे हैं तो उसको वो चीज़ नहीं समझ में आएगी। पहले आप उसको दो का सिखाएँगे, फिर उसके बाद आप उसको तीन के पहाड़े पर ले जाएँगे। तो उसकी जो बौद्धिक क्षमता होती है वो भी जो है बहुत डिपेंड करती है उसके सीखने पर। और उसके अलावा कुछ असामान्य शैक्षिक उपलब्धि भी होती हैं जिसके कारण भी जो है वो विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों में आते हैं। अब हम बात करते हैं इनको किस किस प्रकार या आधार पर जो है वो डिवाइड किया गया है। तो मुख्यतः जो है इनको चार भागों में बांटा गया है। एक शारीरिक रूप से भिन्न, दूसरा शैक्षिक रूप से भिन्न, तीसरा सामाजिक रूप से भिन्न और चौथा जो है वो हमारा मानसिक रूप से भिन्न। तो इन चार आधार पर जो है इसको बांटा गया है।
इसके अलावा जो है ये क्वेश्चन BTC DElEd जो थर्ड सेमेस्टर का जो हमारा प्रीवियस ईयर 2016 है उसके पेपर में भी क्वेश्चन अति लघु के सेक्शन में पूछा गया था कि जो समावेशी शिक्षा है उसके अंतर्गत किस प्रकार के बच्चे आते हैं। तो अति लघु में पूछा गया था तो आपको यही चार पॉइंट लिखने थे, शैक्षिक रूप से भिन्न, सामाजिक रूप से भिन्न, शारीरिक रूप से भिन्न और मानसिक रूप से भिन्न। ये अगर अति लघु में पूछा गया है तो आपको केवल यही चार पॉइंट लिखने थे। अगर यही क्वेश्चन लघु में पूछा गया है तो इसके अंदर जो सब डिवीजन किया गया है उसको भी आपको लिखना है। तो अब बात करते हैं इन बिंदुओं के जो सब डिवीज़न है यानी कि इनके अंतर्गत कौन-कौन सी कैटेगरी आती है उनके बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं सामाजिक रूप से अगर हम किसी बच्चे को उसकी विशिष्टता के आधार पर बांटें तो उसके अंतर्गत हम किन-किन बिंदुओं को रखेंगे। तो पहला हमारा पॉइंट है सांवेगिक रूप से परेशान बच्चे। सांवेगिक रूप से जो परेशान बच्चे होते हैं वो जो बाहरी या सामाजिक वातावरण होता है उनसे उनको एडजस्टमेंट करने में जो है वो दिक्कत आती है। दूसरा है हमारा असमायोजित बच्चे, जो समायोजन नहीं कर पाते। समायोजन वर्ड जैसे हमने अभी ऊपर यूज़ किया, एडजस्टमेंट। जो बाहरी वातावरण होता है, जैसे कि कोई बच्चा जो होता है जब घर से निकलकर जब विद्यालय में जो उसकी शिक्षा होती है वो प्रारंभ होना शुरू होती है, तो जो एक बच्चा होता है उसके अंदर ये समायोजन का गुण होता है कि वो एक जगह से जब दूसरी जगह जा रहा है या अपनी शिक्षा प्रारंभ कर रहा है तो वो उस स्थान के तहत जो है अपना एडजस्टमेंट जो है वो कर सके। तो बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं जिनमें समायोजन का जो गुण होता है वो नहीं पाया जाता है, तो उनको हम सामाजिक रूप से भिन्न की श्रेणी में रखते हैं। तीसरा है हमारा वंचित बच्चे। बहुत से ऐसे छात्र होते हैं जो शिक्षा की मुख्य धारा से छूट जाते हैं या शिक्षा जो है वो समय से प्राप्त नहीं कर पाते हैं। तीसरा है हमारा समस्यात्मक बच्चे। बहुत से बच्चे किसी न किसी आधार पर समस्याग्रस्त रहते हैं, उनको भी जो है इस श्रेणी में रखा जाता है। पांचवा, बाल अपराधी या आपराधिक तत्व के अंतर्गत आने वाले बच्चों को भी इसमें श्रेणी में रखा जाता है। और लास्ट हमारा छठा कि माता-पिता द्वारा तिरस्कृत बच्चे। माता-पिता ने जैसे कुछ कह दिया कि तुम ये कर रहे हो, वो क्यों कर रहे हो, या किसी चीज़ को लेकर उन बच्चों का अपमान कर दिया, तो बहुत से क्या करते हैं छात्र या बच्चे कि उस चीज़ को जो है अपने ऊपर एक बर्डन की तरह लेते हैं और जो उसका प्रभाव है उनके मानसिक स्तर पर पड़ता है और उस मानसिक स्तर पर जो उसका प्रभाव पड़ रहा है और उसके कारण जो है उन्हें सामाजिक रूप से भिन्न की श्रेणी में रखा जाता है। बहुत से बच्चे आपने देखे होंगे, यदि आप उनको टोक दें, यदि आप उनको कुछ कह दें तो वह झुल्ला जाते हैं, तो उसको भी जो है एक विशिष्टता की श्रेणी में जो है वो रखा जाता है। तो ये हो गए हमारे सामाजिक रूप से भिन्न। अब हम बात करें शारीरिक रूप से भिन्न, तो पहला है हमारा सांवेदिक रूप से बाधित। यहाँ पर लिखा है सांवेदिक और ये जो हमने अभी पढ़ा था वो था सांवेगिक। तो सांवेगिक और सांवेदिक में अंतर आपको स्पष्ट होना चाहिए। सांवेगिक जो है ये होता है हमारा संवेगों पर आधारित, यानी कि कि किस प्रकार हम अपने हाव भाव जो है वो आंतरिक रूप से जो है वो प्रकट करते हैं। और सांवेदिक जो होता है वो हमारे संवेदों पर आधारित, यानी कि जो हमारी इंद्रियाँ होती हैं, आँख, नाक, कान, जीभ, त्वचा, इस पर आधारित होता है, वो होता है हमारा सांवेदिक रूप से बाधित। जैसे कि हम कोई बच्चा कह रहे हैं बहरा है क्योंकि कान से सुन नहीं पा रहा है, तो वो भी हमारी इंद्रियों पर आधारित है, तो वो भी जो है वो सांवेदिक रूप से बाधित के अंतर्गत आएगा। अगला पॉइंट है हमारा गतीय बाधित। बहुत से ऐसे छात्र होते हैं जिनकी जो सीखने की प्रवृत्ति है या सीखने की गति जो है वो बाधित हो जाती है शारीरिक रूप से अक्षम होने के कारण, तो वो भी जो है इस श्रेणी में आते हैं। और तीसरा पॉइंट है बहुल बाधित। बहुल बाधित के अंतर्गत वे छात्र आते हैं जो दो या दो से अधिक जो अपंगताएँ होती हैं उससे ग्रस्त होते हैं। जैसे हम कह सकते हैं कि कोई अगर बच्चा है वो अंधा, बहरा और उसके साथ साथ गूंगा भी है, तो ये जो शारीरिक अपंगता है वो दो या दो से अधिक है। या हम कह सकते हैं जैसे कोई बच्चा जो है वो बहरा भी है, लंगड़ा भी है और उसके साथ साथ जो है वो गूंगा भी है, तो इस प्रकार की जो शारीरिक अपंगता होती है वो बहुल बाधित के अंतर्गत आती है। तो सिंपल सी भाषा में हम बात करें तो बहुल बाधित के अंतर्गत वे छात्र आते हैं जो दो या दो से अधिक जो है वो शारीरिक अपंगताओं से ग्रस्त होते हैं। तो इस प्रकार की बात हो गई शारीरिक रूप से भिन्न। अब हम बात करते हैं शैक्षिक रूप से भिन्न। इसके अंतर्गत चार श्रेणियां आती है। पहली हमारी शैक्षिक रूप से समृद्ध। शैक्षिक रूप से समृद्ध मतलब कह सकते हैं प्रतिभाशाली बच्चे आते हैं जिसमें जो है शिक्षा का स्तर जो है वो अधिक होता है। दूसरा है हमारा शैक्षिक रूप से पिछड़ा। बहुत से जो छात्र होते हैं वो शिक्षा के स्तर पर पिछड़ जाते हैं, उनको हम इस श्रेणी में रखते हैं। तीसरा है हमारा सीखने की निर्योग्यता। इन श्रेणी में हमने अभी बात की कि ऐसे भी बच्चे होते हैं जिनको आप सिखाएं उनके अंदर योग्यता ही नहीं होती है कि वो उस चीज़ को सीख सकें, इसलिए उनकी सामर्थ्य के अनुसार उनको सिखाया जाता है। तो तीसरी होती है सीखने की निर्योग्यता। और चौथा पॉइंट है हमारा संप्रेषण बाधित। संप्रेषण क्या होता है? कम्युनिकेशन हम ऑलरेडी बता चुके हैं। जिनका संप्रेषण बाधित या कह सकते हैं जिनमें कम्युनिकेशन का जो है लेवल बहुत वीक होता है या नहीं होता है, वो सभी जो है इस श्रेणी में आते हैं। तो हम कह सकते हैं शैक्षिक रूप से भिन्न की श्रेणी में ये चारों आते हैं। और चौथा और लास्ट है हमारा मानसिक रूप से भिन्न। मानसिक रूप से जो है हम इसको तीन कैटेगरी में रखते हैं। पहला है हमारा प्रतिभाशाली बच्चे, जिनमें जो है किसी भी स्तर पर कह सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प्रतिभावान गुण पाए जाते हैं। और अगर शिक्षा की स्तर से देखा जाए तो वो जो है वो अन्य बच्चों की श्रेणी में जो है बहुत ही जो है वो पढ़ने लिखने वाले बच्चे होते हैं, या कह सकते हैं उनका जो मानसिक स्तर होता है, जो हम बुद्धि लब्धि या आईक्यू लेवल निकालते हैं, वो जो है सामान्य बच्चों की तुलना में बहुत अधिक होता है। दूसरा है हमारा सृजनात्मक बच्चे। सृजनात्मकता होती है हमारी क्रिएटिविटी। बहुत से छात्र होते हैं उनमें क्रिएटिविटी जो है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है या कह सकते हैं बहुत ज़्यादा कम होती है। तो उस आधार पर भी जो है हम इनको मानसिक रूप से भिन्न की श्रेणी में जो है वो या विशिष्ट बच्चों की श्रेणी में रखते हैं। तीसरा और लास्ट है हमारा मंद बुद्धि बच्चे। मंद बुद्धि बच्चे जिनका आईक्यू लेवल जो है बहुत लो होता है, तो इस आधार पर भी जो है हम इनको विशिष्ट बच्चों की श्रेणी में रखते हैं, जो कि आता है मानसिक रूप से भिन्न की श्रेणी में। तो इस आधार पर जो है हम कह सकते हैं इन चार स्तरों पर जो है हम विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चों को बांट सकते हैं। तो आई होप आप विशिष्ट आवश्यकता वाले जो बच्चों के प्रकार हुए उनको समझ गए होंगे। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक समाप्त होता है। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में इतना ही। अगर हमारा प्रयास आपको पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और सब्सक्राइब के बगल में नोटिफिकेशन बेल है उसे ज़रूर ऑन कीजिए, जिससे कि आपका कोई भी वीडियो मिस ना हो। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू फॉर वॉचिंग.